हेलो एवरीवन, मेरा नाम है एरी और आप देख रहे हैं Eri in Germany. वापस से एक नई वीडियो लेके आई हूँ जिसके अंदर मैं ये डिस्कस करूँगी कि जो Housekeeper का कॉस्ट होता है वो कितना जा सकता है Germany में और कैसे आप उस कॉस्ट को थोड़ा रिड्यूस कर सकते हो अगर आप एक robo cleaner खरीद लो। वैसे ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, मैंने खुद खरीदा है, मुझे मेरा जो एक्सपीरियंस है मैं वही शेयर कर रही हूँ इस वीडियो में। तो Germany में अगर आप कोई Housekeeper को हायर करते हो तो हायरिंग से मतलब ये है कि आप उनको बताओगे कि मंथ में कितनी बार उनको विज़िट करना है आपके घर की सफाई के लिए। तो सफाई में क्या-क्या चीज़ें वो करते हैं उसमें इंक्लूड होता है डस्टिंग, वैक्यूम क्लीनिंग, then आपके बेड शीट जो होती है, बेड कवर होता है वो पूरा चेंज करते हैं, वॉशिंग मशीन में लगा देते हैं। Then wash basin clean करना होता है उनको, एंड टॉयलेट सीट होती है, टॉयलेट सीट क्लीन होती है। इवन बाथरूम में जो कई बार हमारे नल वगैरह पे जैसे पानी जम जाता है तो वो क्लीन करते हैं। तो इसमें जो कॉस्ट इन्वॉल्व होता है वो 25 यूरोज़ है। ये कॉस्ट जो 25 यूरो है मैं वही शेयर कर रही हूँ जो मेरे लैंडलॉर्ड पे करते हैं और उनके पास महीने में दो बार विज़िट करती हैं जो Housekeeper लेडी हैं, और वो एक से डेढ़ घंटा काम करती हैं और उसी टाइम उनको पेमेंट करनी होती है कैश में, तो वो एनवलप में 25 यूरो डाल के उनको देते हैं। तो ये वही कॉस्ट है वन टाइम का, मतलब पर विजिट का। और वो अपनी कार से आती हैं, सफाई करती हैं, एक डेढ़ घंटे में फ्री होके कार से चली भी जाती हैं। अब अगर आप इस कॉस्ट को बचाना चाहते हो या फिर अगर आप खुद ही क्लीनिंग करना चाहते हो तो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर आपके पास टाइम नहीं है या फिर प्रॉब्लम हो रही है या कुछ भी for X Y Z reason, तो आप एक robo cleaner खरीद सकते हो। तो जो मैंने अभी robo cleaner खरीदा वो अमेज़ॉन पे डिस्काउंट में मिल रहा था। जब मैंने लिया था तो 80 यूरो डिस्काउंट था, लेकिन अभी मैंने वापस से आज चेक किया तो वो 100 यूरो डिस्काउंट हो गया। तो उसका एक्चुअल प्राइस 200 यूरो है, बट अब वो डिस्काउंट में 100 यूरो का मिल रहा है। तो अगर आप मोटा-मोटा कैलकुलेट करो कि I N R में कितना होता है 25 यूरो, तो वो कुछ 2000 या 2250 रुपये होंगे। और अगर आप एक robo cleaner ख़रीदना चाहते हो तो वो 100 यूरो का अभी मिल रहा है अमेज़ॉन पे। मेरा जो robo cleaner है वो मैंने अमेज़ॉन से ख़रीदा है और उसका इनिशियल कॉस्ट कुछ 200 यूरो है, बट वो डिस्काउंट में मुझे 120 यूरो का मिला था, लेकिन अभी 20 यूरो और सस्ता हो गया है और वो 100 यूरो का मिल रहा है। मतलब कि इसके अंदर है 4 टाइम की हाउस कीपिंग फ़ीस। अगर मैं किसी को हायर करती अपने घर की सफाई के लिए तो मुझे उतना देना पड़ता, लेकिन अब मेरे पास एक लाइफ टाइम वारंटी के साथ वाला robo cleaner है और इसकी सफाई वगैरह बहुत अच्छे से हो रही है। ऑल्दो मेरे घर में कारपेट बिछी हुई है तो मैंने वेट वाला नहीं लिया है। आपके पास एक वेट का भी ऑप्शन आता है जिसके अंदर पानी भरना होता है और कुछ पोछे जैसा कपड़ा लगा होता है, तो जब एक बार वो ड्राई क्लीनिंग कर लेता है आपको उसका कुछ इक्विपमेंट चेंज करना होगा और फिर वो पोछा भी लगा देगा घर में। अब इसकी बैटरी बैकअप और चार्जिंग की बात कर लें तो चार घंटे लगते हैं उसको फुल चार्ज होने में। ऐप से कनेक्टेड होता है, एलेक्सा एनेबल्ड है, तो आप उसमें मॉनिटर करके देख सकते हो कि कितना परसेंट चार्ज हुआ। जब एक बार फुल टाइम चार्ज हो जाता है तो इसमें कहते हैं कि दो घंटे तक चल सकता है, बट मेरा घर उतना बड़ा नहीं है, बहुत छोटा है, तो 45 मिनट्स मैक्सिमम मैंने इसको चलाया है और उसके बाद भी काफ़ी 45 परसेंट या 40 परसेंट बैटरी बची हुई थी। ये robo cleaner एक रिमोट के साथ आता है। उस रिमोट में तीन चार क्लीनिंग फीचर्स होते हैं, या तो वो आप मैनुअली क्लीन कर सकते हो या फिर आप जो है उसको वॉल टू वॉल क्लीन कर सकते हो, वो रेक्टेंगुलर शेप में चलेगा, या फिर आप उसको स्पायरल वाले मोड में डाल सकते हो, तो वो गोल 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 बड़ा सा फ्लावर वाले शेप में मूव करता है और क्लीन करता रहता है। देन इस robo cleaner के अंदर एक 500 ml का बॉक्स होता है जिसमें सारी डस्ट स्टोर होती है और जो बाल वाल पड़े होते हैं कारपेट और इधर उधर, वो अपने इस डायना जो इसका होता है फैन जैसा, उसमें फंसा लेता है, तो आपको वो मैनुअली निकालना होता है एंड then ये बॉक्स खाली करना होता है। इस बॉक्स को धोना होता है, फिर उसको दोबारा सुखा के ही आप अंदर डाल सकते हो। एक फ़िल्टर होता है और एडिशनल एक्स्ट्रा फ़िल्टर भी मिले हैं, उसको आपको नहीं धोना है। तो I guess मैंने सारी चीज़ें बता दी हैं। अब ये चार्ज मैनुअली होता है या ऑटोमेटिक होता है, तो अगर क्लीनिंग करते टाइम इसकी बैटरी ख़त्म हो जाती है और वाईफाई रेंज के अंदर अंदर ही ये अपना आइडेंटिफाई कर पाता है कि इसका डॉकिंग स्टेशन कहाँ है, तो ये खुद से चला जाता है अपने डॉकिंग स्टेशन में। लेकिन अगर ये अपने इनिशियल पोजीशन से बहुत ही ज़्यादा दूर है और वाईफाई के रेंज में नहीं है, अपने डॉकिंग स्टेशन के रेंज में नहीं है, तो ये वापस नहीं आ पाएगा। और जैसे ही टेन परसेंट होता है तब ये उसको घर जाना होता है, तो वो ब्लिंक करने लगता है, उसका सेक्शन ख़त्म हो जाता है, उसी टाइम पॉज हो जाता है और वो अपने घर की तरफ अपना रास्ता ढूंढ रहा होता है। तो अगर वो स्ट्रगल कर रहा है तो आपको मैनुअली रिमोट से लेके आना है, अगर आसपास है तो वो खुद ही चला जाएगा। तो जब भी आप इसका डॉकिंग स्टेशन प्लेस करो तो आप वाईफाई और मॉडम के आसपास ही करो ताकि कनेक्टिविटी में कोई प्रॉब्लम ना हो। कुछ चीज़ें आपको इसको यूज़ करते टाइम इंश्योर भी करनी है, जैसे अगर आपको कोई रूम क्लीन नहीं करना है तो आप उसका दरवाज़ा बंद कर सकते हो। कोई छोटा मोटा ऑब्जेक्ट या अमेज़न का बॉक्स पड़ा होता है तो वो खुद ही ढकेल ढकेल के साफ़ करता है। वैसे ही मैंने एक वीडियो भी डाली थी अपने इंस्टाग्राम पे जिसमें मेरा ट्राईपॉड को आगे पीछे करके वो सफाई कर रहा था। वैसे ही आपको ये भी इंश्योर करना है कि इसका जो नीचे फ़ैन टाइप का जो इसका पंखे टाइप का है उसमें केबल्स ना फंसे, वायर ना फंसे, तो ऐसी कोई चीज़ ज़मीन में नहीं पड़ी होनी चाहिए, जैसे वायर हो गया या आपका मोबाइल चार्जिंग की केबल हो गई, वो चीज़ें आपको हटा के रखनी है, नहीं तो वो उसके फंस जाएंगी।
देन जब भी कोई प्रॉब्लम होती है robo cleaner में तो वो बीप बीप का हर उसका मोड होता है, वो अलग मतलब होता है। कुछ एक बार बीप कर रहा है तो कुछ और मतलब होगा, दो बार बीप कर रहा है तो कुछ और मतलब होगा। तो बहुत ही हेल्पफुल चीज़ है। और अगर आपको सफाई नहीं करनी है या फिर आपको टाइम नहीं स्पेंड करना है सफाई वगैरह में, वैसे तो मैं रोज़ नहीं चलाती हूँ, हफ्ते में एक या दो बार चला लेती हूँ जब मुझे लगता है कि गंदा हो रहा है। तो बहुत ही अच्छी ऑटोमेटिक क्लीनिंग हो रही है, तो मुझे ऐसा भी लग रहा है कि मेरे से बेटर हो रही है। मैं इतना बेड के अंदर घुस घुस के तो सफाई नहीं करती थी पहले, बट वो आराम से जाता है, पूरा साफ वाफ करके बाहर आ जाता है। और मैंने टाइमर लगा रखा है, तो ये सुबह आठ बजे ही, जब जिस दिन का भी मैंने टाइमर लगाया हो उस दिन वो अपने आप स्टार्ट हो जाएगा। देन अगर आपको ये ख़रीदना हो तो आप इसको अमेज़ॉन से ले सकते हो, और अगर आप मुझे इंडिया से देख रहे हो तो इंडिया में भी कई सारे ऑप्शन हैं, ड्राई भी है ऑप्शन और वेट पोछे वाले के भी ऑप्शन है। तो आप वहाँ पे अमेज़ॉन से ख़रीद लेना, लिंक डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये बेनिफिट ये है एक और कि अगर आपके घर में सीढ़ी वगैरह है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, वो डिटेक्ट कर लेता है। और ऐसा नहीं है कि सीढ़ी के पास जाएगा तो वो गिर जाएगा, वो ऑटोमेटिकली वो डिटेक्ट करके कि वहाँ पे कोई रास्ता नहीं है, वापस आ जाता है और बाकी क्लीनिंग कर रहा होता है। तो आज की मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। मेरा तो पर्सनल एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है और मुझे जब मैंने रील डाली थी इसकी तो मुझे ऑलरेडी Germany से कई सारे लोग मैसेज कर रहे थे कि वो ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं, ये ब्रांड नहीं बट और भी, मतलब पाँच साल पहले से ही वो यूज़ कर रहे हैं, तो और वो खुश भी हैं इसकी सर्विसेज और इसके फीचर्स के साथ। तो अगर आपको भी अगर कोविड में कोई Maid नहीं मिल रही है और आपको robo cleaner चाहिए तो आप इसको ख़रीद सकते हो। See you in next vlog. Bye.